नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं देख नियूज मैं हूँ आपके साथ पबंतिवारी इस वीडियो में आपको एक अजीबो गरी फ्रेक्ट बताएंगे जो शायद आपके से जुड़ा है आपको अजीब लग सकता है लेकिन यह है आपके सेहत पर सीधा आसर कर सकता है बियर पिना लोगों के लिए आजकर एक आम बात हो गई है युवाओं में इसका चलन तेजी से बढ़ रहा है आजकर कोई भी पार्टी बियर के बिना पूरी नहीं मानी जाती है दरसल बियर पिना आदुनी की जीवन शेली का एक एहम इससा माना जारे लगा बियर की खबत भी बढ़ गई है क्योंकि एन्य अलकोहल की तूलना में कम नशीला होता है और थांडी बियर गर्मी में रहा देती है ऐसा लोग मानते हैं अकसर देखा जाता है कि ज्यातातर लोग बियर के साथ कुछ खाते पीते भी पार्टियों में बीर के साथ पीजा, शिकन, नमकीन, पकोड़े, सूके, मेवे, आदी परोसे जाती हैं। ऐसा माना जाता है कि बीर के साथ ऐसी मसालेदार चीजे खाने का सुआत और मज़ा और बढ़ जाता है। बेशक यह सच है लेकिन क्या आप जानते हैं कि बीर के साथ इस तरह कि मसालेदार चीज खाना आपकी सियद के लिए खतरनाग साबित हो सकता है। विशे शग्ये इस बात से सहमत नहीं है कि गलत भोजन और शराब का इस सयोजग पोशक तक्वो के अवशोशन को रोक सकता है। इतना ही नहीं बीर या किसी अन्य तरह की शराब के साथ गलत चीज का सेवन करने से भी पेट में एसिड रिफ्लेक्स और ब्लोटिंग हो सकती है। बीर या वाइन पीने के कुछ नियम होते हैं। उधारन के तोर पर वग्याने को कमाना है कि स्रीमित मात्रा में वाइन या बीर का सेवन शरीर को फिट रखता है। इसी तरह खाली पेट शराब पीना या गलत खा दिया पर दातों के साथ लेना आपको बिमार कर सकता है। इससे निर्जली करन और सिर्दर्द भी हो सकता है। हम आपको बता रहे हैं कि बीर पीते समय या बाद में आपको किन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। रोटी या रोटी से बन tolerant के लिए नुकसान दाएक होता है। इसके लावा मसाले डार पेर के साथ नहीं चाहिए। विशहग्य मांते हैं कि मसाले दार चीजों का सेवन करने से आपको मज़ा तो आ सकता है। लेकिन صحیहत के लिए ये नुकसान दाएक होता है। वहीं विशहग्या नमकीन साथ भी ना पीने की सलह देते हैं इसके लावा स्वास के लिए डार्क चोकलेट के अपने फायदे होते हैं लेकिन इसे भीएर के साथ लेने से परिशानी हो सकती है, अन्य खादे-परदातों की तरहे चोकलेट में कैफिन, वसा कोकूआ होता है, भीएर के साथ इसका सेवन करने से gastrointestinal समस्या हो सकती है आप क्या कुछ सोचते हैं इस पूरी जानकारी के बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार